ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को नवग्रहों का राजा माना गया है। सूर्य देव को जीवन शक्ति, ऊर्जा और जीवन दाता के रूप में पूजा जाता है। सूर्य देव सकारात्मकता के प्रतीक माने जाते हैं। सूर्य के राशि परिवर्तन का सभी जातकों पर प्रभाव पड़ता है। वहीं सूर्य देव के एक राशि से निकलकर दूसरी राशि में प्रवेश करने को संक्रांति कहते हैं। वहीं 14 दिसंबर को दोपहर तीन बजकर सैंतालीस मिनट पर सूर्य का धनु राशि में गोचर हुआ और इसके बाद 15 जनवरी 2024 को सूर्य मकर राशि में आ जाएंगे। सूर्य स्वभाव से उग्र होता है। सूर्य के इस गोचर से कुछ राशि वालों की मुश्किलें बढ़ने वाली है। वहीं कुछ राशि के जातकों के लिए साल 2024 का अंतिम सूर्य गोचर अच्छा नहीं रहने वाला है और इस गोचर के प्रभाव से आपके मान सम्मान में कमी आ सकती है। तो चलिए जानते हैं उन राशियों के बारे में जिन्हें अगले एक महीने तक विशेष सावधानी बरतनी होगी। वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए सूर्य का गोचर अच्छे परिणाम लेकर नहीं आने वाला है। सूर्य के इस राशि परिवर्तन से आपके आत्मविश्वास में बहुत कमी आ सकती है। इस राशि के लोगों की सेहत भी बिगड़ सकती है। आपको शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक रूप से नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस राशि के लोगों को अपने स्वास्थ्य का बेहद ख्याल रखना होगा। सूर्य के गोचर के परिणाम स्वरूप आपके घरेलू जीवन में कई तरह की परेशानियां आ सकती हैं। इस गोचर के दौरान पिता के साथ आपके रिश्ते बिगड़ सकते हैं, यहाँ तक कि लोगों के साथ आपका मतभेद भी बढ़ सकता है। दूसरे नंबर पर है मिथुन राशि। सूर्य का यह गोचर मिथुन राशि वालों के वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा नहीं रहने वाला है। सूर्य उग्र ग्रह है, ऐसे में सूर्य का धनु राशि में गोचर होने से इन राशि के लोगों को अपने पार्टनर के साथ रिश्ते में टकराव का सामना करना पड़ सकता है। इस अवधि में आपके अंदर घमंड भी आ सकता है, जिसका नकारात्मक प्रभाव आपके रिश्ते पर पड़ सकता है। इस राशि के लोगों को अपने पार्टनर के साथ बहस में पड़ने से बचना होगा और सूर्य गोचर की अवधि में आपको वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। व्यापार में भी घाटा हो सकता है। अब आता है कर्क राशि। सूर्य का धनु राशि में गोचर कर्क राशि वालों की भी परेशानी बढ़ाने वाला है। इस राशि के लोगों के खर्चे खूब बढ़ सकते हैं। बढ़ते हुए धन खर्च से कर्क राशि के लोग मानसिक रूप से बहुत परेशान रहेंगे और इसी दौरान आपकी यहाँ आपकी माता जी की सेहत बिगड़ सकती है। इस राशि के लोगों को अस्पतालों के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं। दवाइयों पर भी आपके खर्चे भारी हो सकते हैं और इस राशि के लोग वाहन बहुत ही सावधानी से चलाएं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहे N27bhakti। भक्ति ही शक्ति है।